नमस्कार दोस्तो, Welcome to my channel Edu Bulletin Hub आज की इस वीडियो में हम वर्ष 2015 UPSC Prelims के पेपर को सॉल करने वाले हैं यह हमारे वीडियो का Part 1 होने वाला है इस वीडियो में हम Question No.1 से लेकर के Question No.50 तक के प्रशनों को सॉल करेंगे बाकी के बचे Question हम इसके Part 2 में सॉल करने वाले हैं तो इस वीडियो में आगे बड़े इससे पहले आप सभी से एक request है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राब नहीं किया है या आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राब जरूर कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हम जैसे ही अपना अगला वीडियो अप्लोट करें आपको सबसे पहले अपडेट मिल जाए तो चलिए चलते हमारे पहले प्रश्न की और प्रश्न नमबर एक है इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प C यानि देश में वित्तिय समाविषन को प्रोचाहित करने के लिए प्रधान मंत्री जंदन योजना प्रारंब की गई है दूसरा प्रश्न है चोदोवे वित्त आयोग के संदर्भों में सेक्टर स्पेसिफिक अनुदानों से संबन्दिश सिफारिशे की है नीचे दिये गए कोट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए विकल्प A केवल 1 विकल्प B केवल 2 विकल्प C 1 और 2 दोनो विकल्प D ना तो 1 और नही 2 इसका सही उत्तर है विकल्प A यानी केवल एक सही है यानी इसमें दिया गया कथन एक सही है यानी इसने केंदरी विभाजे पुल में राज्यों को मिलने वाला हिस्सा 32% से बढ़ा कर 42% कर दिया है प्रशन नम्भर 3 हाल ही में समाचारों में आई फोटालेजा, अद्गोषना Photolaser Declaration निमनलिखित में से किसके मामलों से सम्बंधित है विकल्प A. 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 विकल्प B. B. BRICS विकल्प C. OECD विकल्प D. WTO इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प B. यानि B. यानि Photo- Laser Declaration B. BRICS से सम्बंधित है चवथा प्रशन है किसी देश की कर से GDP के अनुपात में कमी क्या सुचित करती है पहला आर्थिक व्रद्दी दर धीमी होना दूसरा राष्ट्री आय का कम सामीक यानि equitable वित्रण नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए विकल्प A केवल एक, विकल्प B केवल दो, विकल्प C एक और दो दोनो विकल्प D ना तो एक और नहीं दो इसका सही उत्तर है विकल्प A यानि केवल एक सही है यानि इसमें दिया गया पहला आर्थिक व्रद्दी दर धीमी होना ये सही है प्रश्न पाचवा है उश्नकटी बंदिय यानि ट्रॉपिकल अक्षांसों में दक्षिनी अट्लांटिक और दक्षिन पूर्वी प्रशांत शेत्रों में चक्रवात पनन नहीं होता इसका क्या कारण है विकल्प A समुद्री प्रश्टों के ताप नीमन होते हैं विकल्प B अ उन शेत्रों में भूमी मौजुद नहीं होती इसका सही उत्तर है विकल्प B यानि अन्ताह उश्नकटी बंदिय अभी सारी शेत्र बिरले ही है चटवा प्रश्न है भारत के राज्यों का निमने लिखित में से कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चीमी र इसका सही उत्तर है विकल्प D यानि अरुनाचल प्रदेश और गुजरात सही है सात्वा प्रश्न है राजिक की निती के निदेशक तत्वों के बारे में निमने लिखित कतनों पर विचार कीजिए पहला कथन है ये तत्व देश के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की परियुक्त कतनों में से कौन सा सही है विकल्प A केवल एक विकल्प B केवल दो विकल्प C एक और दो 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 विकल्प D न तो एक और नहीं दो इसका सही उत्तर है विकल्प C यानि एक और दो दो दोनों सही है यानि इसमें दिये गए दोनों कतन सही है आठवा प्रश्न है आठ मूल उद्योगों के सुचकांक इंडेक्स ओफ एट कोर इंडस्ट्रीज में निमन लिखित में से किसको सरवादिक महत्व दिया गया है विकल्प A कोईला उत्पादन, विकल्प B विद्यूत उत्पादन, विकल्प C उर्वरक उत्पादन, विकल्प D स्पात उत्पादन इसका सही उत्तर है विकल्प B यानि विद्यूत उत्पादन नववा प्रश्न है निमनलिखित में से कौन सा एक नेशनल पार्क इसलिए अनुठा है कि वह एक पलवमान यानि फ्लोटिंग वनस्पती से युक्त अनुप स्वैंप होने के कारण सम्रद जैव विविधिता को बड़ावा देता है विकल्प A. भीतर कणिका नेशनल पार्क विकल्प B. केबुल लामजाओ नेशनल पार्क विकल्प C. केवला देव घाना नेशनल पार्क विकल्प D. सुल्तानपूर नेशनल पार्क इसका सही उत्तर है विकल्प B. यानि केबुल लामजाओ नेशनल पार्क दस्वा प्रश्न है राश्ट्री नव प्रवर्तन प्रतिष्ठान भारत नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन इंडिया एनाईएफ के इबारे में निमने लिखित में से कौन सा कथन सही है कथन एक एनाईएफ केंद्रिय सरकार के अधिन विज्ञान और प्रद्योगी की विभाग की एक स्वायत संस्ता है कथन 2, NIF, 38-9 विदेशी विग्यानिक संस्थाओं के सहियोग से भारत की प्रमुक यानि प्रीमियर विग्यानिक संस्थाओं में 38-9 विग्यानिक अनुसंदान को मजबूत करने की एक पहल है नीचे दिये गए कुट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये विकल्प A केवल 1, विकल्प B केवल 2, विकल्प C 1 और 2 दोनों, विकल्प D न तो 1 और नहीं 2 इसका सही उत्तर है विकल्प A यानि केवल 1 सही है यानि इसमें दिया गया पहला कथन सही है 11 प्रशन है क्रशी में नाइट्रोजनी उर्वरकों के अत्यधिक अनुपयूक्त उपयोग का क्या प्रभाव हो सकता है पहला नाइट्रोजन योगी की करण सुक्ष्मजीवो नाइट्रोजन फिक्सिंग माइक्रो और्गेनिजम्स का मिट्टी में प्रचुरोदभोवन प्रॉलिफरेशन में हो सकता है दूसरा मिट्टी की अमलता में बड़ोतरी हो सकती है तीसरा भावमजल यानि ग्राउंड वाटर में नाइट्रोजन का निक्षालन लीचिंग हो सकता है नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिया विकल्प A केवल 1 और 3, विकल्प B केवल 2, विकल्प C केवल 2 और 3, विकल्प D 1, 2 और 3 इसका सही उत्तर है विकल्प C यानि केवल 2 और 3 सही है यानि इसमें दिया गया दूसरा और तीसरा खथन सही है बारवा प्रशन है प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षन के लिए अंतरराश्ट्री संग International Union for Conservation of Nature and Natural Resources IUCN तथा वन्य प्राणी जात एवं वनस्पति जात के संकटापन्न स्पेसीज के अंतरराश्ट्री व्यापार पर कन्वेंशन Convention on International Trade in Endensured Species of Wild Fauna and Flora साइट्स के संदर्भ में निमनलिके कत्नों में से कौन सा सही है पहला IUCN संयुक्त राश्ट्र का एक अंग है तथा साइट्स सरकारों की भी चंतर राश्ट्री करार है दूसरा IUCN प्राकरतिक परियावरण के भेहतर प्रबंधन के लिए विश्व भर में हजारों शेत्र परियोजनाएं चलाता है तीसरा साइट्स उन राज्यों पर वैद रूप से आबद्दकार है जो इसमें शामिल हुए है लेकिन यहाँ कन्वेंशन राश्ट्री विधियों का इस्थान नहीं लेता है नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये विकल्प A केवल एक, विकल्प B केवल दो और तीन, विकल्प C केवल एक और तीन, विकल्प D एक दो और तीन इसका सही उत्तर है विकल्प B यानि केवल दो और तीन सही है यानि इसमें दिया गया दूसरा और तीसरा कथन सही है तेरवा प्रश्न है गन्य की उचित एवं लाब प्रत कीमत एफारपी को निम्न लिखित में से कौन अनुमोदित करता है विकल्प A. आर्थिक मामलों की मंत्री मंडलीय समिती विकल्प B. क्रशी लागत और कीमत आयोग विकल्प C. क्रशी मंत्राले का विपणन और निरिक्षन निदेशाले विकल्प D. क्रशी उत्पाद विपणन समिती इसका सही उत्तर है विकल्प A. यानि आर्थिक मामलों की मंत्री मंडलीय समिती एफारपी का अनुमदन करती है चवद्वा प्रश्ण है विशुवतिय प्रतिधाराओं एक्वेटोरियल काउंटर करेंट के पुर्वाभी मुख प्रवाह की व्याक्षय किससे होती है विकल्प A. प्रत्वी का अपने अक्षपर घूनन विकल्प B. दो विशुवतिय धाराओं का अभी सर्ण विकल्प C. जल की लवनता में अंतर विकल्प D. विशुवत वरत के पास प्रशांत मंडल मेखला बेल्ट ओफ काम का होना इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प B. यानि दो विशुवतिय धाराओं का अभी सर्ण पंद्रवा प्रशन है निमनलिखित युगमों पर विचार कीजिए एक तरब आपको तीरतिस्तान दिये गए है दूसरी तरब आपको अवस्थिती दी गई है पहला है श्री शेलम नल्लमला पहाडिया दूसरा है उंकारेश्वर सत्माला पहाडिया तीसरा है पुषकर महादेव पहाडिया और परियुक्त में से कौन सा युगम सही सुमेली थे विकल्प A केवल एक, विकल्प B केवल दो और तीन, विकल्प C केवल एक और तीन, विकल्प D एक दो और तीन, इसका सही उत्तर है विकल्प A, यानि केवल एक सही है, यानि इसमें दिया गया केवल पहला यानि श्री शेलम नल्लमला पहडिया सही सुमेलित है, रॉलेट सत्य सत्याग्रा में गांधी जी ने होम रूल लिग का उपयोग करने का प्रयास किया, तीसरा साइमन कमिशन के आगमन के विरुद्ध हुए प्रदर्शन रोलेट सत्याग्रा के साथ-साथ हुए, नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनी है, विकल्प A केवल 1, विकल्प B केवल 1, 2, विकल्प C केवल 2, 3, विकल्प D 1, 2, 3, इस प्रश्ण का सही उत्तर है, विकल्प B यानी केवल 1, 2 सही है, यानी इसका पहला और दूसरा कथन सही है, हमार अगला प्रशन है निमन लिखित में से किनका इबोला विशानू के प्रकोप के लिए हाल ही में समाचारों में बार-बार उल्लेख हुआ विकल्प A. सीरिया और जॉर्डन विकल्प B. गीनी, सियरा, लियोन और लाइबेरिया विकल्प C. फिलिपिन्स और पापुआ, नियुगीनी, विकल्प D. जमैका, हैती और सुरीनाम इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प B. यानि गीनी, सियरा, लियोन और लाइबेरिया सही है अठारवा प्रशन है, इंदन के रूप में कोईले का उपयोग करने वाले शक्ती सही अंतरों से प्राप्त, फ्लाइ एश के संदर्व में, नियमने लिकित कत्नों में से कौन सा सही है पहला कतन है, फ्लाइ एश का उपयोग भवन निर्मान के लिए इटो के उत्पादन में किया जा सकता है दूसरा है, फ्लाइ एश का उपयोग कंक्रिट के कुछ पोटलेंड, सिमेंट, अंश के स्थानापन, रिप्लेस्मेंट के रूप में किया जा सकता है तीसरा है fly ash केवल silicon dioxide तथा calcium oxide से बना होता है और इसमें कोई विशाक्त यानि toxic तत्वन नहीं होते हैं नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये विकल्प A, 1 और 2, विकल्प B, केवल 2, विकल्प C, 1 और 3, विकल्प D, केवल 3 इस प्रशन का सही उत्तर है, विकल्प A, यानि केवल 1 और 2 सही है, यानि इसमें दिया गया पहला और दूसरा कथन सही है उनिस्वा प्रशन है, भारत में पाये जाने वाले इस्तंधारी ड्यूगोंग के संदर्ब में निमनलिकित कत्नों में से कौन सा सही है पहला, यहाँ एक शाकाहरी समुदरी जानवर है, दूसरा, यहाँ भारत के पूरे समुदर तट के साथ साथ पाया जाता है तीसरा, इसे वन निजिव संदर्ख्षन अधिनियम 1922 की आनुसुची 1 के अधिन विदिक संदर्ख्षन दिया गया है नीचे दिये गए कूट का प्रयोक कर सही उत्तर चुनिया, विकल्प 1 एक और दो, विकल्प B केवल दो, विकल्प C एक और तीन, विकल्प D केवल तीन, इसका सही उत्तर है, विकल्प C यानि केवल एक और तीन सही है यानि इसमें दिया गया पहला और तीसरा कथन सही है प्रश्न 20 निमनलिखित में से कौन भारत में उपनिवेश्वाद का आर्थी कालोचक था पहला दादा भाई नौरोजी, दूसरा जी सुब्रमन्यम आईयर, तीसरा आरसी दर्ता नीचे दिये गये कूट का प्रयोक कर सही उत्तर चुनिये, विकल्प A केवल 1, विकल्प B केवल 2 और 3, विकल्प C केवल 2 और 3, विकल्प D 1, 2 और 3, इसका सही उत्तर है विकल्प D, यानि 1, 2 और 3, तीनों सही है यानि इसमें दिये गये तीनों सही है 21 प्रश्ण है विश्व आर्थिक संभावना Global Economic Prospectus Report आवधिक रूप से निमने लिखित में से कौन जारी करता है विकल्प A. एशिया विकास बैंक विकल्प B. यूरोपिय पुनर निर्माण और विकास बैंक इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प D. यानि विश्व बैंक विश्व आर्थिक संभावना यानि Global Economic Prospectus Report जारी करता है 22 प्रश्ण है जब भारती रिजर्व बैंक सावीधिक नगदी आनुपात Statutory Liquidity Ratio को 50 अधार अंक यानि Basis Point कम कर देता है तो निमनलिकित में से क्या होने के संभावना होती है विकल्प A. भारत की GDP विकास दर प्रबलता से बढ़ेगी विकल्प B. विदेश्य संस्थागत निवेशक हमारे देश में और अधिक पुंजी लाएंगे विकल्प C. अनुसुचीत वाणी जिक बेंक अपने उधार देने की दर को घटा सकते है तेइस्वा प्रष्ण है स्वास्त शेत्र में नाइनो टेकनलोजी की उप्योग के संदर्ब में नेमने लिखित कतनों में से कौन सा सही है पहला है नाइनो टेकनोलोजी के दोरा लक्ष युक्त और सदी प्रदान करना टारगेटेड ड्रग डिलिवरी संभाव कर दिया गया है दूसरा है नाइनो टेकनोलोजी जीन उपचार यानि जीन थेरैपी में एक बड़ा योगदान दे सकती है नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिया विकल्प A केवल एक विकल्प B केवल दो विकल्प C एक और दो दोनो विकल्प D ना तो एक और नहीं दो इस प्रश्ण का सही उत्तरे विकल्प C यानि एक और दो दोनों सही है यानि इसमें दिये गए दोनों कथन सही है चोविश्वा प्रश्ण है भारत में क्रशी उत्पादों के बाजार को किसके आधिन वी नियमित किया जाता है इस प्रश्ण का सही उत्तरे विकल्प B यानि राज्यो द्वार अधिनियमित क्रशी उत्पाद विपण समीती अधिनियम पच्चिसवा प्रशन है निमने लिखित में से कौन सा एक भारत का राश्ट्री ये जली पराणी है विकल्प एक खारे पानी का मगर विकल्प बी ओलिव रिडले टर्टल विकल्प सी गंगा की डॉल्फिन विकल्प डी घडियाल इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प सी यानि गंगा की डॉल्फिन 26 प्रशन है कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी के संदर्ब में निमने लिखित कत्नों पर विचार कीजिए इसने ब्रिटिश माल के बहिशकार और करों के अपवंचन की वकालत की दूसरा यह सरवहारा वर्ग का अधिनाय कत्व इस्थापित करना चाहती थी तीसरा इसने अल्प संक्यको तथा दलित वर्गों के लिए प्रथक निर्वाचन शेत्र की वकालत की उपरियुक्त कत्नों में से कौन सा सही है विकल्प A केवल 1 और 2 विकल्प B केवल 3 विकल्प C 1 2 और 3 विकल्प D कोई नहीं इसका सही उत्तर है विकल्प D यानि कोई नहीं यानि ये दिये गए तीनों कत्न गलत है 27 प्रश्न है निम निलिखित कत्नों पर विचार कीजिए पहला राज्यसबा में धन विदेयक को या तो अस्विकार करने या संशोधित करने की कोई शक्ती नहीं नहीं है दूसरा राज्यसबा अनुदानों की मांग पर मतदान नहीं कर सकती है तीसरा, राज्यसभा में वारशिक वित्ती विवरंड पर चर्चा नहीं हो सकती है उपर एक्ट कत्नों में से कौन सा सही है विकल्प A केवल 1, विकल्प B केवल 1 और 2 विकल्प C केवल 2 और 3, विकल्प D 1, 2 और 3 इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प B यानि केवल 1 और 2 सही है यानि इसमें दिया गया पहला और दूसरा कत्न सही है 28 वा प्रश्ण है भारत परकार अधीनियम 1919 ने नून नलिखित में से किसको इस पश्ट रूप से परिभाशित किया विकल्प A नियाएपाली का एवं विधाई का के बीच शक्ती का प्रथक करण विकल्प B केंद्री एवं प्रांतिय सरकारों के अधीकारीता विकल्प C भारत के सेकरेटरी ओफ स्टेट एवं वाईसराई के शक्तिया विकल्प D उपरियुक्त में से कोई नहीं इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प B यानि केंद्री एवं प्रांतिय सरकारों के अधीकारीता उन तीसवा प्रश्न है नियमने लिखित में से कौन और द्योगिक कर्मकारों के लिए उपभोकता कीमत तुछकांक निकालता है इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प C यानि श्रम विवरो तीसवा प्रश्न है आधुनिक वेग्यानिक अनुसंधान के संदर्वों में हाल ही में समाचारों में आए दक्षनी दुरूप पर इस्तित एक कन संसुचक आइस क्यूब के बारे में निमने लिखित कत्नों पर विचार कीजिए पहला है यहां विश्वा का सबसे बड़ा बर्फ में एक घन किलोमेटर घेरे वाला नियूटरों संसुचक है दूसरा यहां डार्क मेटर की खोज के लिए बनी शक्तिसाली दुरूबीन है तीसरा यहां बर्फ में गहराई में दबा हुआ है और पर इक तो कत्नों में से कौन सा सही है विकल्प A केवल 1, विकल्प D केवल 2 और 3, विकल्प C केवल 1 और 3, विकल्प D 1, 2 और 3 इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प D यानि 1, 2 और 3 सही है यानि इसमें दिये गए तीनों कत्न सही है विकल्प A खाद्य और क्रसी संगटन विकल्प B जलवायू परिवर्तन संयुकत राष्ट का रूप रेखा सम्मेलन विकल्प C विश्ववयापार संगटन विकल्प AD संयुकत राष्ट परियावरन कारेकरम इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प C यानि 1 विश्वव्यापार संगटन 32 प्रश्न है निकट शेत्र संचार नीयर फिल्ड कम्यूनिकेशन NFC प्रद्योगी के संदर्व में निमनिलिकित कत्मों में से कौन सा सही है पहला यह एक संपरक रहित संचार प्रद्योगी की है जो विद्युत चुम्बकी ये रेडियो शेत्रों का उप्योग करती है दूसरा NFC उन युक्तियों डिवाइसेज के द्वारा उप्योग के लिए अभिकल्पित किया गया है जो एक दूसरे से एक मीटर के दूरी पर भी इस्तित हो सकते हैं तीसरा सब्वेदन शिल सूचना भेशते समय NFC कोडी करण एंक्रिप्शन का उप्योग कर सकता है नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये विकल्प A केवल 1 और 2, विकल्प B केवल 3, विकल्प C केवल 1 और 3, विकल्प D 1, 2 और 3 इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प C यानि केवल 1 और 3 सही है यानि इसमें दिया गया पहला और तीसरा कथन सही है तैतिस्वा प्रश्न है गोलन हैट्स के नाम से जाने जाने वाला शेत्र निमने लिखित में से किसे संबंदित घटनावों के संदर्ब में यदा कदा समाचारों में आता है विकल्प A. मद्धे एशिया विकल्प B. मद्धे पूर्व मेडिलिस्ट विकल्प C. दक्षिन पूर्व एशिया विकल्प D. मद्धे एफ्रिका इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प B. यानि मद्धे पूर्व मेडिलिस्ट चौतिसवा प्रश्न है रुपए की परिवर्तनियता से क्या तात्परिय है विकल्प A. रुपए के नोटों के बदले सोना प्राप्त कर सकना विकल्प B. रुपए के मुल्य को बाजार की शक्तियों दोरा निर्धारित होने देना विकल्प सी रुपए को अन्य मुद्राओं में और अन्य मुद्राओं को रुपए में परिवर्थित करने के स्वतंतर रूप से अनुग्या प्रदान करना विकल्पडी भारत में मुद्राओं के लिए अंतर राष्ट्री बाजार विक्षित करना इस प्रश्न का सही उत्तरी विकल्प C यानि रुपई को अन्य मुद्राओं में और अन्य मुद्राओं को रुपई में परिवर्तित करने की स्वतंत्र रूप से अनुग्या प्रदान करना 35 प्रश्न है निम्नलिक्ती युगमों पर विचार कीजिए एक तरफ आपको मद्दे कालिन भारती राज्य दिये गए है और दूसरी तरफ आपको उनके वरतमान शेत्र दिये गए है पहला चंपक, मद्दे भारत, दूसरा दुरगर, जम्मो, तीसरा कुलुत, मालाबार, परिप्त युगमों में से कौन सा सही सुमेलित है इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प B यानि केवल दो सही है यानि इसमें दिया गया केवल दूसरा यानि दुरगर और जम्मो सही सुमेलित है चतिसवा प्रश्ण है निमनलिखित नदियों पर विचार कीजिए पहला वन्षधारा, दूसरा इंद्रावती, तीसरा प्रणहिता, चौथा पिन्नार उपरिउक्त में से कौन सी गुदावरी की सहायक नदिया है विकल्प A एक दो और तीन, विकल्प B दो तीन और चार विकल्प C एक दो और चार, विकल्प D केवल दो और तीन इसका सही उत्तर है विकल्प D, यानि केवल दो और तीन सही है सेतिस्वा प्रश्न है, जब संसत के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक में कोई विधेयक, निर्दिष्ट यानि रेफर किया जाता है, तो इसे किसके दोरा पारित किया जाना होता है विकल्प A, उपस्तित तथा मत देने वाले सदस्यों का साधान बहुमत विकल्प B, उपस्तित तथा मत देने वाले सदस्यों का 3-4 बहुमत विकल्प C, सदनों का 2-3 बहुमत विकल्प D, सदनों का 4 बहुमत इसका सही उत्तर है विकल्प A यानि उपस्तेत तदा मत देने वाले सदस्ट्यों का साधान बहुमत 38 प्रश्न है भारत के निमनल्कित शेत्रों में से किस एक में मैंगरोव वन, सदापर्णी वन और पर्णपाती वनों का संयोजन है इसका सही उत्तर है विकल्प D यानि अंडमान और निकोबार द्यूपसमो 49 प्रश्न है निमनल्कित राज्यों में से किन का संबंद बुद्ध के जीवन से था पहला अवंती, दूसरा गांधार, तीसरा कौशल, चौथा मगद नीचे दिये गए कूट का प्रयोब कर सही उत्तर चुनिया, विकल्प A, 1, 2, 3, विकल्प B, केवल 2, 3, 4, इसका सही उत्तर है विकल्प D, यानि केवल 3 और 4 सही है यानि इसमें दिया गए तीसरा और चौथा कौशल और मगद सही है चालिसवा प्रश्ण है, नीमने लिखित में से कौन सा एक ओजोन का अवक्षय करने वाले पदार्तों के प्रयोग पर नियंत्रन करने और उन्हें चरणबद रूप से प्रयोग बाहय करने फेजिंग आउट के मुद्दे से संबंद है इसका सही उत्तर है विकल्प B यानि मांट्रियल प्रोटोकल 41 प्रशने है निमनिल्खित पर विचार कीजिए बाबर के भारत में आने के फलसोरू पहला उप महदीब में बारूत के उपयोग की शुरुआत हुई दूसरा इसक शेत्र की इस्थापत्य कला में महराब और गुंबद बननी की शुरुआत हुई इसक शेत्र में तैमूरी तीमूरी राजवाईश स्थापित हुआ नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये विकल्प A केवल 1 और 2, विकल्प B केवल 3, विकल्प C केवल 1 और 3, विकल्प D 1, 2 और 3 इसका सही उत्तर है विकल्प B यानि केवल 3 यानि इसमें दिया गया केवल तीसरा सही है भारत सरकार के नीती आयोग की स्थापना निम निल्खित में से किसका अस्थान लेने के लिए की है विकल्प A मानव अधिकार आयोग विकल्प B वित्त आयोग विकल्प C विधी आयोग विकल्प D योजना आयोग इस प्रश्न का शही उत्तर है विकल्प D यानि योजना आयोग 43 वा प्रश्न है आम तोर पर समाचारों में आने वाला रियो प्लस 20 सम्मेलन क्या है विकल्प A यह धार्णिय विकास सस्टेनेबल डेवलोप्मेंट पर सही उत्राष्ट सम्मेलन है विकल्प B यह विश्व व्यापर संगटन के मंत्री वरगी मिनिस्ट्री रियल बैटक है विकल्प C यह जलवाई परिवरतन पर अंतर सरकारी पैनल इंटर गवर्मेंटल पैनल ओन क्लाइमेट चेंज का सम्मेलन है विकल्प D यह जैव वीदता पर कंविंशन के सदस्य देशों का संम्मेलन है इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प A यानि यह धार्णी ये विकास सस्ने नेबल डेवलोप्मेंट पर सही उत्राष्ट सम्मेलन है चब वालिस्वा प्रश्ण है निमनलिखित कत्नों पर विचार कीजिए पहला भारती संग की कार्यपाली का शक्ती प्रधान मंत्री में नहीं थे दूसरा प्रधान मंत्री सिविल सिवा बोर्ड का प्रदेन अध्यक्ष होता है और परिग तो कत्नों में से कौन सा सही है विकल्प A केवल एक, विकल्प B केवल दो, विकल्प C एक और दो दोनो, विकल्प D ना तो एक और नहीं दो इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प D यानि ना तो एक और नहीं दो यानि इसमें दिये गए दोनों कथन गलत है 45 प्रश्ण है गोल्डी लोक्स जोन्स शब्द निन लिकित में से किसके संदर्ब में अक्सर समाचारों में देखा जाता है विकल्प A भूपरष्ट के उपर वास योग्य मंडल की सीमा है विकल्प B प्रत्वी के अंदर का वह शेत्र जिसमें शेल गेस अपलब्द है विकल्प C बहाई अंत्रिक्ष में प्रत्वी जैसे ग्रहों की खोज विकल्प D मुल्यवान धातूओं से युक्त कुलकापिंडो मेटियोराइट्स की खोज इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प C यानि बहाई अंत्रिक्ष में प्रत्वी जैसे ग्रहों की खोज 46 प्रश्ण है इनमे से किसने अप्रेल 1930 में नमक कानुन तोड़ने के लिए तंज़ोर तट पर एक अभियान संगटित किया था विकल्प A वी ओ चिदंबरम पिल्लाई विकल्प B C राज गुपालाचारी विकल्प C कामराज विकल्प D एनिबेसेंट इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प B यानि C राज गुपालाचारी 47 प्रश्ण है इनमे से किसने क्रश्णा नदी के सायक नदी के दक्षिन तट पर एक नए नगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनीदी के रूप में अपने इस नए राज्जे पर शाशन करने का दाई तवलिया जिसके बारे में माना जाता था कि क्रश्णा नदी से दक्षिन के समस्त भूमी उस देवता की है इस प्रशन का सही उत्तर है विकल्प सी यानि हरियर प्रतार तालिसवा प्रशन है निमने लिखित कतनों पर विचार कीजिए पहला भारती राश्ट्री कॉंग्रेस के प्रतम महिला अद्देक्ष सरोजीनी नाइडो थी दूसरा भारती राष्ट्री कॉंग्रेस के प्रथम मुस्लिम अद्यक्ष बदरुद्दिन तयव जी थे उपरीग तो कतनों में से कौन सा सही है विकल्प A केवल 1, विकल्प B केवल 2, विकल्प C 1 और 2 दोनों, विकल्प D न तो 1 और नहीं 2 इस प्रश्ण का सही उत्तरे विकल्प B, यानि केवल 2 सही है यानि इसमें दिया गया दूसरा कतन, भारती राष्ट्री कॉंग्रेस के प्रथम मुस्लिम अद्यक्ष बदरुद्दिन तयव जी थे, यह सही है 59 प्रश्ण है, हरिज जलवायू निधी, ग्रीन क्लाइमेट फंड के बारे में नेमन लिखित में से कौन सा कतन सही है पहला, यह विकास सिल देशों को जलवायू परिवर्तन का सामना करने हैं तू, अनुकूलन और निवनी करन पद्धतियों में सहायता देने के आशय से बनी है कतन दो, इसे योनेप, OECD, एशिया, विकास बैंक और विश्व बैंक के तत्वाधान में स्थापित किया गया है नीचे दिये गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये, विकल्प A केवल एक, विकल्प B केवल दो, विकल्प C एक और दो दोनो, विकल्प D न तो एक और नहीं दो इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प A यानि केवल एक सही है यानि इसमें दिया गया पहला कथन सही है पचासवा प्रश्ण है वर्ष 2014 के लिए इंद्रा गादी, शान्ती, निरस्तिकरण और विकास पुरुषकार निमने लिखित में से किस एक को दिया गया था इस प्रश्ण का सही उत्तर है विकल्प C यानि भारती अंतरिक्ष अनुसंदान संगटन को 2014 के लिए इंद्रा गादी, शान्ती, निरस्तिकरण और विकास पुरुषकार दिया गया था तो आज का हमारे ये डिस्केशन यहीं समापत होता है आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माद्धिम से जरूर बताइए और साथ ही अगर आपको इन प्रस्नों से रिल्टेट कोई और जनकारी चाहिए तो हमें कमेंट के माद्धिम से आप पूछ सकते हैं और अगर आपने अभी तक UPSC Prelims 2014 के Question Paper का Sold वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है उसे भी जाकर आप जरूर देख लीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें धन्यवाद